हेलो एब्रीवान गुद इबनिंग वेल्कम बेक तो मैं यू व्लोग तो आज है संडे और कल मंदे है तो मैं मंदे जा रही हूं पता है कहा हम लोग लीडू जा रहे है शादी है हमारा फैमिली का तो शादी के लिए देखिए इतना सारा कप्रा मैंने पैक करके रखा है तो स्चर्ट करते है वायं एक कटींग तो मैं अपना जो सारी ऐंट करते है वल्य असका बतला यह सपार्डमाज करना ठीक है तो मैं अपना सारी वह पक सातर रहें कर दिया है और साथ में दो सादर और मेखला का सेट ले रही हूँ एक है यहां पर यहां पर साथ में मेरा कप्राइं बहुत ज़्यादा हो गया है साथ में ब्लाउस भी ले रहे हुआ और शादी पेना बहुत ज्यादा कपड़ा चाहिए होता है तो मैंने अपना जो है जो इंपोर्टन चीज़े बहुत ले रहे हुआ और साथ में यहां पर चीज दालूंगी तो मैंना तो सारी को सेटिंग कर रहे हो ऐसे और जो साधर मिखला है उसको भी ऐसे ही डाल जीओ मैं क्योंकि शादी पर बहुत ज़्यादा कपड़ा चाहिए होता है और वहां पर जैसे कि हम को हम लोग चार पास दिन रहेंगे तो इसी वज़े से सारी बहुत ज़्यादा चाहिए है तो और यह है मेरा पेटिकोट तो यह सकारड पाist है और रेडिमेट है तो यह एलस्टिक है तो आप लोग भी इसको फ्लीप कार्ट से और प्लीप कार्ट से यहाँ ले सकते है तो यह मेरा फेवरिट और यह में किसले है आपि यहां तो हो गया है तो एग बैक तो मी रही हो गया है। इसके बाद मैं स्टार्ट करती हूँ वर्णायों के पापा का स्टार्ट करे हो मैं यहां से तो बाप बीचा का कपड़ा पहले यहां पे रख लेते हैं यह वाला जीन्स और इसके बाट अब होगा बाप बेटी का कपड़ा पेकी और इससे मैं दोनों का पहले डाल लेती हूँ यह होगया पैंट और यहां पे टी-शिर्स है यहां टी-शिर्स डालते हैं बनायों का और यहां पे है पैंट बच्चे का कपड़ा बहुत ज़्यादा चाहिए होता है सिरिसली मैं अकेले अगर कहीं बाहर जाती हूँ तो मुझे इ इन डोनों बाप बेटे के लिए कपड़ा बहुत ज़्यादा कपड़ा चाहिए होता है और तो पहले में जो यहां पे दिखें कितना ज़्यादा शर्ट, जैकेट जो मैं यहां पे डालूंगी पहले यहीं पे डाल लेती हूँ और जो पैंट है वो साइड में मैं यह हो गया pen और वहां पे थोड़ा सा ठण है तो मुझे कल कॉल किया था जो शादी से वहां पे कजन देधी कॉल किया कि गरम कपड़ा लेक्या हूँ बहुत ज़़ा ठण है लीडू में इसी वज़े से में को गरम कपड़ा लेके जाना पड़ेगा और यह वनायू का अंडर् रखूंगी और भी बेश्ट ऑफारायों का ही और बहुत जादा तो में अब इतना अब कप्ड़ा में डालू तो डालू कहां डालू उसके बाद में में का समान वह भी दालना है तो और एक लेगा पड़ेगा क्या तो शाधी के लिए मैंने कप्राकी करी हूँ और यहां पे देखे कितना ज़्यादा कप्रां और मेरा ऑधर एक बयाग ना पढ़ेगा तो शादी मेरा मेह बहुत जड़ा चाहिए होता है और में extra लूंगी और अभी मेरा इग्दम शूट करना है तो बताइए मैं क्या करूँ इधर करूँ की उधर करूँ सो अभी मैं जादा टाइम नहीं ले सकती फिर भी बाहर मेंने ना थोड़ा बहुत शूज और चपल वगेरा बाहर सुखा के रखा मैं थोड़ा साब लोगों को दिखाती हूं तो घर का हाल देखें य थोड़ा बहुत कपड़ा मैंने ऐसे सुखाया था तो मेरे शूज बगेरा अगर सूख जाये ना तो फिर यहीं पर हम पैकिंग कर सकते हैं इसको तो बढ़ायों का जो शौक्स बगेरा सब अच्छे से फिर से धोधाय करके रखी हूं और यहां पर साफ है इसलिए मैं यहा पर लौकी का पेर हुआ है देखिए तो अब लौकी खाने का सिजन आ गया है तो देखिए यहां पर एकदम अच्छा लौकी लगेगा और पता नहीं कब हम खा पाएंगे इसको बढ़ ठोड़ा चुटड़ा चुट़ा हो रहा है तो अभी लौकी का सिजन है तो लौकी भी इंजॉय करना पड़ेगा अब फाइनली जा रही है हम लोग साधी पर और इस साल पर में को बहुत ज़्यादा बाहर जाना हुआ बहुत ज़्यादा बाहर हो जाएगा क्योंकि एक दोब फैमिली का है और एटन करना ही पड़ेगा तो मेरे ना भर्णाय का जो भी पढ़ा मतलब पढ़ने का जो भी है सिलेबस मेंने कंप्रेज कर दिया है उसमें आप लोग को टेंशन नहीं लेना है मतलब भर्णाय के एक्जाम्स क्या होगा थरब क्योंकि आपनों को पता है मैं वीडियर लंबा नहीं करें तो लेट हो जाएगा मुझे बेकिंग हो गया है कंप्लीट और यहां पे मेरा थोड़ा बहुत कपड़ा है और शौक्स बगएरा है मेकप का समान डालना है बाकी इस यहां पे और यहां पे शादी में पहनी हुए कपड़ा रेडी है बस एक बैग लेना पड़ेगा जहांपे मेरा हीन्स बगएरा को रखना पड़ेगा तो मैं हीन्स एक दो लेके जाओंगी और बस यहां ड्रेसिन का जो भी सामान है उसको सेट करना पड़ेगा क्यूकि अध्यकुन को अग्र एक अउप ब्ये घथा शेंपू वगेरा और देखिए मैं हूँ यहां पेक अप में यह मेरा फ्रेंड ने दिया था जो कि है ममतास और यह सब तो आपको पता ही है एवोर्स जो मुझे मिला था तो यहां पर मैंने ऐसे अपना जो भी क्रीम पाउडर वगेरा जो भी है ऐसे रखी हूँ जो कि लेके जाना पड़ेगा तो हम लोग सोच रहे हैं कि बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे पर पता ने रिलेटिव का शादी है और हम लोग को एटन करना पड़ेगा तो मैं सीरिसली बोल्ड हूँ मेरा फोन पे बिल्कुल चर्ज नहीं है तो मैं को थोर सा चार्ज करना हैं सो शादी का व्लोक्स प्लीज देखिएगा आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छा लेगेगा क्योंकि ना इसलिए मैं बोल्ड होगी बहुत ज़्यादा अच्छा लेगेगा वहाँ पर हम लोग का जो गोर्खा ट्रेडिशनल जो भी है शादी का नियम बगेरा आप ल लेकि जा रही हूँ सो मैं आसका ब्लोक्स बिल्कुल नहीं और अभी की ब्लोक्स बना रहे हो अभी के अभी मैं पोस्ट करूंगे अगर अच्छा लेगे व्लोक्स तो लाइक को में श्यर्करना बिल्कुल मत बहुत